नोएडा के सेक्टर 121 FNG विहार 2 स्थित श्री गौरी शंकर महादेव मंदिर में शनि अमावस्या के पावन पर्व पर सुबह 8 बजे से पूजा पाठ, हवन पूजन, सुंदरकांड पाठ व संकीर्तन का आयोजन किया गया। तदुपरांत प्रसाद वितरण भी किया गया, जिसमें सैकड़ों श्रद्धालुओं ने हवन पूजन में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया और प्रभु का आशीर्वाद लेकर प्रसाद ग्रहण कर आनंद लिया। इस दौरान श्री गौरी शंकर वैदिक धर्मार्थ ट्रस्ट के संस्थापक व अध्यक्ष श्री श्री 108 श्री राजेंद्रानंद सरस्वती महाराज ने अपने आशीष वचन से मंदिर प्रांगण में उपस्थित भक्तजनों को शुभाशीष प्रदान किया। इस अवसर पर श्री गौरी शंकर महादेव मंदिर के अध्यक्ष श्री अजब सिंह यादव, महासचिव श्री मुकेश कुमार, कोष प्रमुख डॉक्टर राम कुमार यादव, उपाध्यक्ष व सचिव ऋषभ देव शर्मा, पवन कुमार, मनोज यादव, मनोज ठाकुर सहित सभी कार्यकर्ताओं ने बढ़ चढ़कर कार्यक्रम में अपनी उपस्थिति दर्ज कराकर सहभागिता की।
आज गौरी शंकर संन्यास आश्रम FNG Vihar 2 में हम सभी भक्तों ने और हमारे शिष्यों ने सबने मिल कर के हम सब ने आज बड़ी श्रद्धा से, प्रेम से और सहजता से समर्पित होकर के हम लोगों ने हर्षोल्लास के साथ में शनि अमावस्या मनाया गया। और परसों भी हम लोगों ने महाशिवरात्रि बड़ी धूमधाम से मनाई गई। यहाँ पे बड़ा रौनक रहा कल भी और परसों भी और आज भी। शनि अमावस्या विशेष करके बताएं आपको कि जो शनि है, हमारे यहाँ शनि को न्यायाधीश कहा जाता है। ग्रहों में सर्वश्रेष्ठ बृहस्पति हैं, राजा सूर्य हैं, लेकिन न्यायाधीश हैं शनि। शनि का ठीक होना सबके लिए बहुत ही शुभ माना जाता है। और शनि कैसे देवता हैं जिनके बिना हम सब अधूरे हैं।
महाराज जी, जो आज जिस तरीके से आज शनि अमावस्या है, अगर जो दर्शक हैं वो किस तरीके से किन विधि विधानों को लेकर शनि अमावस्या मना सकते हैं,
जी, शनि अमावस्या को हर व्यक्ति को मनाना चाहिए, सिर्फ वही नहीं मनाए जिनकी शनि की दशाएं चल रही हैं।
विधि विधान क्या है इसके?
तो शनि अमावस्या को एक तो हर व्यक्ति अमावस्या के एक दिन पहले ही शुद्धता का विशेष ध्यान रखे, ब्रह्मचर्य का विशेष ध्यान रखे। एक दिन पहले, कोई भी त्यौहार उसी दिन प्रारंभ नहीं होता है, उसे एक दिवस पूर्व प्रारंभ हो जाता है। तो शनि अमावस्या से एक दिन पूर्व ब्रह्मचर्य का पालन करें, शुद्धता का विशेष ध्यान दें और प्रातः काल उठ करके नित्य निमित्त कर्म करके और अपने गुरु का पूजन करना चाहिए, क्योंकि हमारे शास्त्रों में ना गुरु की पूजा के विशेष महत्व दिया गया है। गुरु की पूजन करें और गुरु की पूजन करने के पश्चात में आज के दिन हो सके तो गंगा स्नान करें, संभव हो सके किसी तीर्थ में स्नान करें संभव हो सके तो, या घर पे ही अपने इष्ट देवताओं का पूजन इत्यादि करें। पूजनोपरांत घर में ब्राह्मण, योग्य ब्राह्मण को घर पर बुलाएं, ब्राह्मण को बुला करके और उनके द्वारा घर में शनि यज्ञ की आयोजन करें। शनि यज्ञ की आयोजन के लिए आपने देखा यज्ञ कुंड भी हमारे पास में है। यज्ञ कुंड में अभी हम लोगों ने हवन किया। तो इस यज्ञ कुंड में शनि की जो सामग्रियां हैं, काला तिल, शमी की लकड़ी, इसका उपयोग करना चाहिए। हो सके तो आज के दिन जो प्रसाद बनाएं, वितरण करें या स्वयं ग्रहण करें, दोनों अवस्थाओं में। काली उड़द हो, काली उड़द की अगर खिचड़ी बने तो और अच्छी चीज़ है। ना हो सके तो काली उड़द का दान भी करना चाहिए, काले कपड़े का दान भी करना चाहिए, सरसों का तेल का उपयोग करना चाहिए, सरसों का तेल दान भी करना चाहिए। और एक चीज़ बता दें कि जिसकी शनि मार्गी हो, क्योंकि शनि जब मार्गी होता है ना तो सिर के द्वारा चढ़ता है, और जब सिर के द्वारा चलता है तो शरीर में मानसिक तनाव बहुत ज़्यादा दे जाता है। मानसिक तनाव, मानसिक उथल पुथल, मानसिक चंचलताएं, अनेकों प्रकार की व्यवधान जब मार्गी होकर आता है, सिर के बल आता है, उत्पन्न करता है। ऐसी स्थितियां में जब शनि क्रूर स्थिति में आ जाए तो शनि के लिए आज के दिन जो हम जल से स्नान करते हैं, उस स्नान करने वाले जल में 4 बूंद सरसों का तेल डाल करके आज के दिन अगर हम स्नान करते हैं तो बहुत सारी महामारियों से हम मुक्त हो जाते हैं, बहुत सारी तनाव से मुक्त हो जाते हैं, बहुत सारी शनि की जो प्रकोप है जिसकी वजह से हमारा जीवन उथल पुथल मचा हुआ है, इन सारी चीज़ों से भी हम मुक्त हो जाते हैं। सरसों का तेल डाल कर स्नान करें, सरसों का तेल का दान करें और हो सके तो खिचड़ी में भी सरसों का तेल का उपयोग करना चाहिए। तो आज के दिन हम यही सबसे चाहेंगे, जब जब भी शनि अमावस्या हो, शनि अमावस्या पे खिचड़ी का दान जरूर करें और भंडारा कराएं। कुछ नहीं कर सकते हैं तो इतना ज़रूर करें कि अपने घर में उड़द की दाल की खिचड़ी बनवा करके खुद ग्रहण करें, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि सब लोग इतने सामर्थ्यवान नहीं होते कि सब लोग भंडारा कर करा सके। ऐसी कोई ज़रूरी नहीं कि हम भंडारा सबको ही करना है। भंडारा ना करने के बाद हम खुद भी बना करके अगर ग्रहण करते हैं ना तो उसका ही बड़ा लाभ मिलता है हम लोग सब लोगों को।
आज के दिन दान का भी कोई विशेष महत्व है क्या?
आज का दान का विशेष महत्व आपको मैंने बताया कि आज के दिन काले वस्तु का दान करें, काला कपड़ा हो जाए, काली उड़द हो जाए, सरसों का तेल हो, ये दान करना चाहिए। आज के दिन विशेष एक चीज़ और है कि जिनके यहाँ जो लोग नौकर रखते हैं, नहीं जो घर में नौकर रखते हैं, अगर घर में नौकर नहीं रखते हैं ना तो जो रोड पे सफाई करने वाले कर्मचारी हैं, इनको विशेष करके कुछ न कुछ ज़रूर देना चाहिए।
महाराज जी, शनिवार को असमंजस रहता है बहुत से लोगों में कि लोहे की खरीदारी की जाए या ना की जाए, तो क्या कहेंगे इस विषय में?
अच्छा, मैं आपको बता दूं कि शनिवार के दिन शनि देवता को प्रसन्न करने के लिए सरसों का तेल का डाल करके स्नान करते रहें आप। और बहम मैं बहुत ज़्यादा नहीं चाहता, नहीं, क्योंकि बहुत सारे चीज़ों को बहमों को पालना जानते हैं। शनि से लोग घबराते हैं, शनि घबराने की चीज़ नहीं है। शनि तो समर्पणता के देवता हैं और जो इन पर समर्पित होकर के ना लोहा भी खरीदे ना तो लोहा भी कई गुना पुण्य देता है। जो चीज़ सोना नहीं दे सकता वह लोहा दे देता है।
आप देख रहे हैं saksham news india, सबसे पहले सबसे तेज।